Hello everyone, welcome back to our channel sweet home kitchen S H K. आज हम आपके लिए तीन तरह के राइस की रेसिपी लाए हैं। इसमें हमने कैरी के चावल, पुलाव और वेज बिरयानी बनाई है। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो आइए सबसे पहले कैरी के चावल बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में तीन टेबलस्पून तेल गरम करें। इसमें एक टीस्पून राई ऐड करें, दो टेबलस्पून मूंगफली, एक टेबलस्पून उड़द दाल, हाफ टी स्पून जीरा। अब इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करें। हरी मिर्च को स्लिट करके ऐड करें। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसकी मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। 10 से 12 करी पत्ते। अब इसे एक मिनट तक सौते करें। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ कप ग्रेट की हुई कैरी या कच्चा आम। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड करें। इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। अब इसमें दो कप स्टीम किए हुए चावल ऐड करें। इसे आराम से मिक्स करें। अब धनिए के पत्ते से इसे गार्निश करें। हमारे कैरी के चावल तैयार हैं। तो आइए वाइट वेजिटेबल पुलाव बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में तीन टेबलस्पून घी गरम करें। इसमें हाफ टी स्पून जीरा, दो टेबलस्पून बीन्स और चार स्लिट की हुई हरी मिर्च ऐड करें। अब इसमें हाफ कप ताज़े या फ्रोज़न मटर ऐड करें। इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। दो टेबलस्पून पतली और लंबी कटी हुई शिमला मिर्च, एक टीस्पून ग्रेट की हुई कैरी, 10 से 12 कड़ी पत्ते। इसे एक मिनट तक सौते करें। बॉईल किए हुए स्वीट कॉर्न ऐड करें। इसमें हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड करें। अपने स्वाद के अनुसार नमक, पाव चम्मच बिरयानी मसाला। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। अब इसमें स्टीम किए हुए चावल ऐड करें। इसे अच्छी तरह से हल्के हाथ से मिक्स करें।
अब इसमें रोस्ट किए हुए काजू ऐड करें। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले। बारीक कटी हुई धनिया से इसे गार्निश करें। हमारा वाइट वेजिटेबल पुलाव तैयार है। प्लेटिंग करने के लिए एक प्लेट पे इस तरह से कोई भी गोल कटर रखें। हमने इसमें सबसे पहले कैरी के चावल ऐड किए हैं। इसे हल्के से प्रेस करने के बाद इस पे वेजिटेबल पुलाव ऐड करें। इसे भी हल्के से प्रेस करें। अब इसके ऊपर वेजिटेबल बिरयानी ऐड करें। हमने वेजिटेबल बिरयानी की रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, उसे ज़रूर चेक करें। अब इस वेजिटेबल बिरयानी को भी हल्के से प्रेस करें। अब धीरे से रिंग को रिमूव कर ले। गार्निशिंग के लिए इसके ऊपर मसाला खीरे के टुकड़े रखें। हमने टमाटर को पील करके उसका रोज़ बनाया है। अब दो खीरे के स्लाइसेस लें। इसे इस तरह से टूथपिक से सिक्योर करके राइस पर गार्निश करें। हमने इसे मसाला खीरा पर टूथपिक की मदद से सिक्योर किया है। रोज़ के ऊपर हमने थोड़े से अनार के दाने रखे हैं। हमारे राइस सर्व करने के लिए तैयार है। इसे रायता और वेजिटेबल सैलड के साथ सर्व करें। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching the video. Please like, share and subscribe to our channel.